हनुमान चालीसा जब सिद्ध हो जाती है तो कौन से ऐसे लक्षण आपको दिखाई देते हैं जिन लक्षणों से आप ये जान सकते हैं कि हनुमान चालीसा सिद्ध हो चुकी है। हनुमान चालीसा का बार बार पाठ करने से हनुमान चालीसा सिद्ध हो जाती है। और गोस्वामी तुलसीदास जी ने भी कहा है कि जो शत बार पाठ करे कोई, छूट ही बंदी महासुख होई। यानी कि जो सौ बार हनुमान चालीसा का पाठ करता है, उसके सब दुख दर्द जो है वो हनुमान जी हर लेते हैं। वैसे तो हनुमान चालीसा का पाठ रात के 12 बजे से अगर आप शुरू करते हैं 108 पाठ तो हनुमान चालीसा सिद्ध हो जाती है। इसमें नियम होते हैं, भोग होता है, तरीका होता है, जो मैं आगे की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। आज मैं आपको बता देता हूं कि जब हनुमान चालीसा सिद्ध हो जाती है तो उसके क्या लक्षण आपको दिखाई देते हैं, आपको क्या अनुभव होता है, कैसे आप ये जान सकते हैं कि हनुमान चालीसा सिद्ध हो चुकी है। क्योंकि जब भी आप कोई मंत्र जप करते हैं या कोई चालीसा सिद्ध करते हैं या कोई पूजा करते हैं तो ये जानना बहुत उत्सुकतापूर्वक होता है कि हमारा वो मंत्र सिद्ध हो गया है या नहीं, हमारा वो चालीसा सिद्ध हो गया है या नहीं, या हमारी पूजा पाठ भगवान को स्वीकार हो रही है या नहीं। ये अपने मन में एक संशय होता है। तो हनुमान चालीसा की सिद्धि जब आप करते हैं तब आपको ये लक्षण दिखाई देते हैं। और मैं आपको जो बता रहा हूँ वो नौ लक्षण बता रहा हूँ, और इन नौ लक्षणों से आप ये जान सकते हैं कि हनुमान चालीसा सिद्ध हो चुकी है। हनुमान जी अतुलित बल धामा हैं, उनके बल की कोई सीमा नहीं है। कलयुग में जागृत देव के रूप में हनुमान जी पूजते हैं और भगवान शिव के अंश अवतार हैं, रुद्र अवतार हैं और श्री राम के अनन्य भक्त हैं। हनुमान जी को जब आप पूजते हैं, हनुमान जी की जब सेवा करते हैं या हनुमान जी की जब सिद्धि करते हैं, या आपको सिद्धि आपकी भक्ति के कारण प्राप्त होती है, तो अलग-अलग रूपों में होती है। एक होते हैं दास हनुमान जी, जो हनुमान जी की तस्वीर आपने देखी होगी, प्रभु श्री राम और माता सीता स्वर्ण जगत सिंहासन पर बैठे हुए हैं प्रभु के, और हनुमान जी महाराज उनके चरणों में सेवक के रूप में बैठे हुए हैं। दास हनुमान जी, जिनकी गृहस्थियों को गृहस्थ जीवन में सबसे ज़्यादा पूजा की जाती है। एक हनुमान जी होते हैं पंचमुखी हनुमान जी, जिन्होंने अहिरावण का वध किया था। और ये रूप उन्होंने जब धारा था, जब पाताल में प्रभु श्री राम और लक्ष्मण जी को लेके गया था अहिरावण, और अहिरावण को मारने के लिए पांच दिशाओं में पांच दीपकों को, दीपक जो होते हैं उनको बुझाना एक साथ जरूरी था। उस समय हनुमान जी ने पंचमुखी रूप धरा था और उन पांचों दीपक को बुझाकर अहिरावण का वध किया था।
तो एक पंचमुखी हनुमान जी, ये रुद्र रूप होता है हनुमान जी का, और इससे भी रुद्र रूप होता है ग्यारह मुख हनुमान जी। जो हनुमान जी इतने बलशाली, इतने शक्तिशाली होते हैं कि समस्त ब्रह्मांड को नष्ट करने की क्षमता होती है उनके अंदर। जैसे आप कह सकते हैं कि भगवान शिव संहारक के देवता हैं तो वो वही रूप धारण कर लेते हैं। तो हनुमान जी बाल रूप के भी पूजे जाते हैं, जैसे मेहंदीपुर बालाजी में बाल रूप में है। तो हनुमान जी को आप जैसे प्रसन्न करते हैं वो वैसे प्रसन्न हो जाते हैं, बहुत जल्दी प्रसन्न होने वाले देवता हैं। तो हनुमान जी की सेवा सभी को करनी चाहिए। और हनुमान चालीसा तो एक ऐसी है जिसे सब पढ़ सकते हैं, महिलाएँ भी, पुरुष भी, बच्चे भी। हनुमान चालीसा का प्रभाव बहुत ही चमत्कारिक होता है। हनुमान चालीसा से आपके बिगड़े काम बनने शुरू हो जाते हैं। हनुमान चालीसा के पाठ से, उसके जप से, उसके प्रयोग से बड़े से बड़े प्रेत बाधा को नष्ट किया जा सकता है, शरीर से निकाला जा सकता है, घर से निकाला जा सकता है। साथ ही जब आप हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं तो जो बच्चे हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं उनकी बुद्धि और बल में वृद्धि होती है, क्योंकि हनुमान जी बल बुद्धि के दाता हैं। और हनुमान चालीसा जो व्यक्ति पढ़ता है उसकी रक्षा सदैव हनुमान जी करते हैं। तो आइए मैं आपको बता देता हूँ उन नौ लक्षणों के बारे में जो बताते हैं कि हनुमान चालीसा सिद्ध हो चुकी है। पहली बार चैनल पे हैं तो shiv kripa चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमसे जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम लिंक का जो वो है लिंक है, ग्रुप का लिंक है, उसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे आप हमसे बात कर सकते हैं और प्रश्नों का उत्तर आप पा सकते हैं। इसमें कोई पैसा आपका नहीं लगता। तो सबसे पहला लक्षण होता है जब हनुमान जी के वीर आपको मिलते हैं, हनुमान चालीसा जब आपको सिद्ध होती है, तो वो है कि हनुमान जी के वीर, उनके दूत आपको मिल जाते हैं, उनके दूत या उनके वीर प्राप्त हो जाते हैं आपको। वो आपको सपने में दिखाई देते हैं, या कई बार हनुमान जी के जो वीर हैं, दूत हैं, वो सवारी के रूप में भी आपके ऊपर आ जाते हैं। ये सबसे पहला लक्षण होता है। हनुमान चालीसा बहुत ही चमत्कारिक पाठ है, जिनसे उनके दूतों की प्राप्ति और वीरों की प्राप्ति की जा सकती है हनुमान जी की कृपा से। दूसरा लक्षण होता है कि अगर खुद को आप हनुमान चालीसा मंदिर में पढ़ते हुए देख रहे हैं, हो सकता है वो आपके पड़ोस का मंदिर हो, हो सकता है वो आपके घर के पास का मंदिर हो, तो ये भी एक लक्षण है जो बताता है कि हनुमान चालीसा सिद्ध हो चुकी है। अगर आप सोते सोते बड़बड़ाते हैं हनुमान चालीसा को, आप मन मन में हनुमान चालीसा आपके चलती रहती है, तो ये भी हनुमान चालीसा की सिद्धि का ही एक लक्षण होता है। तीसरा लक्षण होता है कि अगर खुद को किसी समस्या, खुद को किसी समस्या का हल करते हुए आप देख रहे हैं और हनुमान जी आपको उस समय दिख रहे हैं, आप किसी समस्या में फंसे हुए हैं, रोजाना हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं, आप किसी समस्या में फंसे हुए हैं, किसी दिक्कत में हैं और आप देख रहे हैं कि आप उस समस्या से निकल गए हनुमान चालीसा के पाठ से, हनुमान जी के नाम से, तो ये हनुमान चालीसा का तीसरा लक्षण है जो बताता है कि हनुमान चालीसा सिद्ध हो चुकी है। अगर बार बार आपको मंदिर दिखाई दे रहा है, बार बार हनुमान जी की खड़े हुए दिखाई दे रहे हैं आपको, कभी हनुमान जी की सिंदूरी मूर्ति दिखाई दे रही है, कभी जो आपके घर में मूर्ति है, तस्वीर है, वो आपको दिखाई दे रही है और वो बार बार दिखाई दे रही है, एक एक हफ्ते में छः छः बार दिखाई दे रही है, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं हनुमान चालीसा सिद्ध है। हनुमान जी का अगर बड़ा रूप आपको दिखाई देता है, हनुमान जी का अगर बड़ा रूप, पांचवा लक्षण है, बड़ा रूप दिखाई देता है, आपको ऐसा लगता है कि हनुमान जी बहुत ही विकराल रूप धर लिया है हनुमान जी ने, सपने में भी दिखाई दे सकता है। और ये ये जो सपना है ना, ये जो लक्षण है ना, ये ब्रह्म मुहूर्त में दिखाई देता है। बहुत बड़े हनुमान जी दिखाई देते हैं आपको और उनके पूरे शरीर पर सिंदूर लगा हुआ है, अलग ही तेज उनके अंदर है। ये लक्षण हनुमान चालीसा चालीसा का सिद्धि का लक्षण होता है। अगर हनुमान जी के नाम लेकर आप कोई प्रार्थना कर देते हैं और आपको आराम मिल जाता है, या हनुमान चालीसा के पाठ से जप करके आप जल अभिमंत्रित करके आपको फ़ायदा मिल जाता है, तो इसका मतलब हनुमान चालीसा सिद्ध हो चुकी है। ये जब ही होता है, क्योंकि कोई भी चालीसा जब भी कार्य करती है जब वो सिद्ध हो जाती है, एक्टिव हो जाती है, जागृत हो जाती है। तो ये लक्षण है हनुमान चालीसा की सिद्धि का। अगला लक्षण है कि अगर आप कहीं जाते हैं, हनुमान चालीसा पढ़ते हैं और आप कहीं जाते हैं और आपको ये आभास हो, ये महसूस हो, ये अनुभव हो कि आपके आसपास कोई प्रेतात्मा, कोई नेगेटिविटी है, कोई नकारात्मक शक्ति है, तो ये ये लक्षण बताते हैं कि कहीं ना कहीं हनुमान चालीसा की सिद्धि आपको प्राप्त हो चुकी है। और लास्ट का संकेत होता है कि अगर आप हनुमान जी को साक्षी मानकर कोई पाठ करते हैं, हनुमान जी को साक्षी मानकर हाथ में जल लेकर, संकल्प लेकर अगर आप पाठ करते हो और, और वो उस पाठ का फल तुरंत आपको मिल जाए। उदाहरण के लिए आपने जल लेकर पाठ किया कि हनुमान जी महाराज मेरे घर में जो नकारात्मकता है, जो दिक्कत दे रही है, वो दिक्कत ना दे, तो आपने हनुमान चालीसा का पाठ किया ग्यारह, एक सौ आठ या सौ बार, तो वो दिक्कत आपकी ख़त्म हो गई। इसका मतलब हनुमान चालीसा सिद्ध हो चुकी है। या किसी के लिए आप पाठ कर रहे हैं, किसी को रोग है कोई शरीर में, वो रोग ठीक हो जाए, इसका मतलब हनुमान चालीसा सिद्ध हो चुकी। तो ये लक्षण में थे आठ लक्षण जो मैंने आपको, नौ नौ लक्षण मैंने आपको बताए जो हनुमान चालीसा की सिद्धि के लक्षण हैं। मुझे आशा है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी और समझ आई होगी। हम मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः।